नमस्कार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है News 18 इंडिया पर मेरे नाम रोबेका लियाकत है चार बच कर पचास मिनट हो रहे हैं शुरू हो चुका है आपका चहेता कारिक्रम गूंज शाम चार बच कर पचास मिनट पर गूंज उस ख़वर पर होती है जो इस वक्त देश के पटल पर है डिवेट उस सवाल के इर्दगेज जो देश के पटल पर गूंज रहा है आज का सवाल हिमाचल प्रदेश की राजरितिक उठा-पटक से जुड़ा हुआ है बागियों की भरमार हो गई है और इसलिए सवाल ये उठ रहा है कि विपक्ष की 2024 में पक्की हार है पहले मैं आपको इस वक्क की बड़ी खबर बता देना चाहती हूँ सीम सुखविंदर सुखु ने स्टीफा देने से इंकार कर दिया है ये इस वक्क की पाच बड़ी खबर है जिससे आपको हिमाचल प्रदेश को लेकर रूबरू हो जाना चाहिए दूसरी तरह सुखु के जो मंत्री है उन्होंने स्टीफा दे दिया है लेकिन जैराम चाकुर ने ये दावा किया है कि सुखु ने स्टीफा दे दिया है अब से कुछ देर पहले न्यूज 18 इंडिया से मेरे सयोगी अमीश देवगन से बातचीत करते हुए सीएम जो पूर्ट सीएम है जैराम चाकुर उन्होंने कहा कि देखिए सुखु की सरकार नहीं रहने वाली है दूसरी बड़ी बात यह है कि प्रियंका गांदी ये कह रही है कि MLA की खरीद परोक्त हो रही है लेकिन दूसरी तरफ विक्रम अदित्य सिंग ये कह रहा है कि मे सभा से 15 बीजेपी विधायकों को निश्कासित कर दिया गया है ये इस वक्की बड़ी खबर है उत्तर भारत में हिमाचल प्रदेश अकेला वो प्रदेश है जहां पर कॉंग्रिस की सरकार है लेकिन कब तक ये मालूम नहीं है राज्य सभा चुनाव के बाद हिमाचल विध मुख्यमंत्री है शिमला से लेकर दिल्ली तक पल-पल हालाद बदल रहे हैं और इसलिए सवाल करना जायज भी है मंत्री विक्रम अदित्र सिंग स्तीफा देते हैं भावो कंदाज में स्तीफा देते हैं सीम पत के लिए नए नामों पर चर्चा शुरू हो जाती है मुख्य हैं सीम की रेस में जो इस वक्त नजर आ रहे हैं लेकिन सुखू कह रहे हैं कि मैं स्तीफा नहीं देने वाला हूँ सवाल यह है कि अगर सरकार बच भी जाती है तो क्या कॉंग्रिस अपनी खोई हुई साख वापस ला सकती है हिमाचल में जो कुछ हो रहा है वो कॉंग्रिस के साथ पहला वाक्या नहीं है 2014 के बाद से कॉंग्रिस ने कई राज्यों में बनी हुई सरकार को खो दिया है कहीं बगावत हुई कहीं पार्टी लीडर्शिप स्टेट लीडर्शिप पर यकीन नहीं कर पाई अब मैं आपको सिलसलेवार तरीके से बता देती हूं कि वो कौ कौन से मौके सबसे पहले 2016 याद कीजी अरुनाचल प्रदेश में पेमा खांडू ने पाला बदला वो कॉंग्रेस चोड़कर बीजेपी में आ गए इसके बाद अरुनाचल प्रदेश में बीजेपी की सरकार बन गई फिर आता है 2018 कॉंग्रेस ने कंड़नाटक में जेडिय इसकी सरकार गिरी तब कमलनाथ मुख्यमंतरी थे इसके बाद शिवराज सिंग चोहान फिर से सीम बने और अब एक नया सीम मध्रदेश देख रहा है लेकिन वो भी बीजेपी का अब सवाल यह कि मोदी का मैजिक जनता का तूटता भरोसा और अपने नेताओं के बीज भरो इसके बीजेपी या एंडिये की सरकारे है और यह देश का साथ फीसद से ज्यादा हिस्सा इस वक्त है इन सभी राज्यों में जो इस वक्त आप और इंज में देख रहे हैं साथ फीसद से ज्यादा देश की पॉपिलेशन रहती है बाकी नीले रंग में जो आपको नजर आ रहा है नीले रंग वो राज्य है जहां कॉंग्रेस या फिर गैर बीजेपी सरकारे इस वक्त चल रही है हमने हमाचल प्रदेश को ब्लेंग कर दिया है इस लिए क्यूकर यहां की स्थिती अभी इन फैर्ट वो ब्लेंग होता हुआ आपको नजर नहीं जाए लेकिन वहां की स्थिती अभी कुछ कहीं नहीं जा सकती है क्योंकि यहां Congress सरकार पर संकट आया हुआ है जम्मो और कश्मीर और लदा कभी केंदर शासित राजे है इसलिए वहां कोई रंग आपको नज़र नहीं आएगा Congress ने जो पार्टी है उसमें बगावत है उसमें ये कहा है कि ये वो लोग हैं जिन्नोंने पहले तो सत्ता की मलाई खाई और अब जब वक्त आया साथ दिन तो भाग रहे हैं लेकिन बगावत होने की वज़ह से या तो Congress ने उन राज्यों में सत्ता गवा दी है या फिर पार्टी के बड़े लीडर उसके हाथ से निकलते हुए नजर आए है पार्टी कुछ नहीं कर पाई का अब तो हिमाचल प्रदेश में भी बागियों ने जंडा उठा लिया और ऐसे में सवाल ये है कि क्या बागियों की भरमार के बीच लोगसबा में विपक्ष की पक्की हार के संकेत मिल रहे हैं क्या और सवाल तो ये भी है कि कॉंग्रेस के नेताओं की तरफ से बेवफाई है या उनकी रुस्वाई की वज़े से ये घड़ी आई है इस वक की बड़ी खबर भी आपको बता देना चाहती हूँ न्यूज 18 इंडिया पर जैराम ठाकुर्ण ने क्या कहा है उन्होंने कहा है के सुखु सरकार अब ज्यादा दिन तिकने वाली नहीं है कॉंग्रेस ने बहुमत हो दिया है कॉंग्रेस ने अपने विधायकों को साथ नहीं रखा जैराम ठाकुण ने News 18 इंडिया से अभी कुछ देर पहले एक्स्क्लूसिफ वाचीत की थी मेरे सयोगी अमीश देवगन ने उनसे ये सवाल पूचा था कि क्या इस वक्ट स्टेटस है तो उन्होंने ये कहा कि सरकार अब सत्ता में रहने का हग हो चुकी है और अब मैं घूंज में डिबेट की शुरुआत कर रही हूँ लेकिन आज जो बड़े सवाल जिनके इर्दगेट घूंज की डिबेट रहेगी वो ये है कि सीम बदलने से कॉंग्रेस की मुसीबत खत्म होगी क्योंकि सवाल ये किया जा रहा है कि हम सीम से परिशाने उन बागी विदायकों की तरफ से सवाल ये कि कॉंग्रेस ने तृत्व को बागी हमेशा ब्लाक मेल क्यों करते हैं राज जिन नहीं समलते केंद्र में क्या कर पाएगी कॉंग्रेस ये वो सवाल है जिनका जवाब देने के लिए खास महमानों को इन्वाइट हम कर चुके हैं इन सवालों का जवाब देने के लिए आज गूंज में शामिल हो रहा हैं बीजेपी के राश्रिप प्रवक्ता, जफर इसलाम सहाब, राश्रितिक विशलेशक आपसे कुछी देर में हमारे साथ जुड़ने वाले हैं और दुश्यन नागर जो की कॉंग्रिस का पक्ष मस्बूती के साथ दिबेट्स में रखते हैं और संजय कुमार जी भी CSDS के हमारे साथ इस डिबेट में हिस्सा ले रहे हैं शुबरास्ता की तस्वीर आप देख रहे हैं, कुछी देर में वो भी हमारे साथ जुड़ने वाली हैं लेकिन ये डिबेट शुरू करूँ, उससे पहले एक सवाल आप सबसे भी है और सवाल ये, क्योंकि आप दर्शक के तौर पर, विवर के तौर पर, वोटर के तौर पर हक रखते हैं कि इन सवालों का जवाब दे, हिमाचल प्रदेश पे कॉंग्रेस की सरकार बचेगी, हाँ के नहीं और आप में से कई ऐसे हो सकते हैं जो कहा कि कह नहीं सकते हैं तो इसका रिजल्ट हम अंत में अनाउंस करेंगे आप ट्विटर पोल पे हिस्सा ले सकते हैं तब तक और इस वक्त मैं डिबेट की शुरुआत करों उससे पहले नव निर्वाचित राज्जी सबा सांसाध हर्ष महाजन हमारे साथ जुड़ चुके हैं हर्ष जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है सबसे पहले तो मुबारक बाद और कल से चर्चाओं का विशय जो है वो गर्म ह हों गया हर्ष डी इस बात को लेकर कि रात है स्वा में तो जब जब आप आते हैं तो ऐसा चुनाव नहीं होता है जैसर लोकसमाव लगते हैं कल तो वही स्थिती दिखाई दे रही थी हट ہई बिल्कुल ऐसी स्थीती थी बैडव ये मेरा जो चनाब मैं सभागेशालियों कि बारते जनता पार्टी का कैंडिडेट बना और बड़ी इंटरस्टिंग फाइट रही और हम तो पचीश थे वो चालिश थे ती निरितले थे पर जब मैं उनसे विदायकों से मिलने गया ऐसा और मेरी उनसे अच्छी जान पचान थी मैं पहले कांडिस में पिताली साल रहा हूं और कई आदमी मेरे हाथ से खुद ग्रूम हुए हैं तो जब मैं उनको मिलने गया तो उन भी इतना रोश और डिस्केंट डिस्ग्रंटेट थे वो लोग अपनी पार्टी से कांडिस पार जनता में जनवानस में उनके MLA's में आगे वोटर्स में डिस्कॉन्टेट्मेंट होगी पूरी य तरह से निराष होगे अब MLA को तो मैडम जाना ही पढ़ता है अपने मेरे रोटरों के पास तभी MLA बन के आएगा अगर उसके काम ही नहीं होरह है उसकी जलील जलीले तो उसको जलील करके बेज्जे जा रहे हैं, उनको मिलने काटाइम नहीं कोई काम करने का टाइम नहीं कोई नीचे उनके चुनाव-ख्षी कक्षेत्रॉं में Kोई चला रहा है उसपार्टी के पास हो लेकिन जीत जाए विपक्षी आप वहाँ पर ऐसे जीते जिसकी शैद कल्पना बहुत कब होती है एक एक लौती सीट और आपने अभिशेक मनु सिंग्वी से छीन ली वो भी मैडम ऐसे है कॉंग्रस अब चिन भी नोचुकी है अब देश में भी प्रदेशों में इनकी लीडर्शिप क्राइसिस इतनी होगी है कि पता हैं कॉन कर लीडर्ट कॉन है कंग्रस का और इस वक्त तो कॉंग्रेस बदायक मेरे पास कुद आए कि हम इसके सरकार के गेंश्ट वोट करेंगे यह माचल एक छोटी स्टेट है साफ सुत्री स्टेट है यहां मतलब कोई ऐसी चीजे होती नहीं थी पहले यह कह रहे हैं कि आप लोग दबाव बना रहे हैं क्योंकि सत्ता में है तो पैसा आपके पास है इडी आपकी पास है सीबी आपके पास है पूरा का पूरा प्रशासनिक ताकत आपके पास है और इसी लिए जो है आप इसी तरीके से सरकारे गिरा देते हैं और नई अपनी सरका बना लेते हैं यह बड़ा विपक्ष आरोप है आप पर है जब कई हार जाए मैडम तो यह रोप लगाएगा यह ये सभाविक है कि कोई हारेगा तो करेंगा अपरेशन लोटरू से चला हुआ हुआ के कुछ को भी करेंगा तो ए-डी का चला हुआ है ये काम मैडम येह बाद आपना बन गया है और कि अपनी पार्टी के इतने बुरियल है गुट में गुट गुट में गुट और एक CM की कूर्सी के पिछे चार-पाँच आदमी लगें, कोई discipline दाम की चीजी नहीं है, आज कल जमाना है भारतिय जनता पार्टी का, उनके नितित्र देखो आप, मोदी जी हैं, हमिचा जी हैं, नड़ा जी हैं, जो decision देगे, वो discipline से निचीजी आप चुनाव जीते, और अ आप सत्ता के केहिंद्र में आ गए हैं, क्या BJP भी कल को हिमाचल में सत्ता चलाएगी? BJP सरकार बनाएगी, वो उनको इस वक्त कई MLS उनके साथ कॉपरेशन करने के लिए त्यार हैं, क्यूंकि अपनी सरकार से दुखी हैं वो, दुखी है, सुकु सरकार से दुखी हैं, किसी और को भी बनाएँगे तो एक तरह वेगुट चलेगा, दूसरी तरह गुट चाहेग अब सुकु को अठाएगे, तो किसको सीय बनाएगे, चार आदमी खड़े हो गये, पांच आदमी खड़े हो गये, हर आदमी सीय बना चाहता है, कोई डिसेबर नाम की चीजी नहीं है अगर आप वहाँ पर सरकार बना देंगे, तो फिर विपक्षिय आप पर आरोप लगाएगा ना, कि जनता ने चुना हमें, और आप वहाँ पर अपने बल का इस्तिमाल करते हुए, विदायक तोड़कर सत्ता चला रहे हैं अगर चुनाब करा लिये जाएं, तो भारतिय जनता पार्टी कम से कम पचास सी उपर चीटे लेके आएगी आज ये पोजिशन है वाचल में, एक तो मोंदी जी करने ते तो उपर से कॉंग्रिस के फेलियर्स, उपर से लीडरिशिप क्राइसिस इनका और इस वक्त जो है कॉंग्रस चेन भी नोर्चुप कि एक किसी भी दिन सरकार किप जाएगी स्पीकर देलेड़ हैं, उडिटलिः टेथिक के कर दो इसको सस्पेंड कर दो इसको ये कर दो ऐट्मेटली तो जीत हम ही जाएगी यह तो कोट में जाएंगे आप तो आप तो आप नव निर्वाजवत आप भी राजुसवा सांसद हैं कितने कॉंग्रिस के MLA आपके संपर्क में हैं एक नंबर आप दे सकते हैं और पक्के तौर पर के वो आपके साथ आजाएंगे और सकता आपको मिल जाएगी मैडम यहां यहां गुरूपिजम दो दो तीन तीन MLA का बन गया लग लग और इसे पर लग बग दस MLA ऐसे हैं जो हमारे संपर्क में हैं हम लेंगी उतनी जो मज़ौटी जही है इसे ज्यादा नहीं लेंगे और आपके साथ आते ही वो सब पाक साफ हो जाएंगे, डिसिप्लिन हो जाएंगे नहीं हम तो एलेक्शन की करनाने को तेहर हैं, करें जो करना है और जो आएंगे उनके उपर क्या हमारी उमीद होगी कि वैसे होगा कोई बारगे नहीं की बात नहीं है मैडम इमाचल ऐसी स्टेट नहीं है इमाचल देवी देवताओं की स्टेट यहां आज तक कभी ऐसा हुआ है यह जो है कॉंडरिस के कारणी हुआ है इनकी अपनी सब्सक्राइब और खड़गे जी यह सरकार बचा नहीं तो यह पहले भी आये थे अब फिर ही आएंगे इनके बाद एक और गुड त्यार हो जाएगा इनके बस की बात नहीं कॉंगर्स पूरे देश में चिन्बीन होगी है पूरे देश में इनकी लीडर्शिप ट्राइसीज हो गया है पत कुछ लीडर कुछ और बोल रहे है होता कुछ और है मिनी स्थिती कुछ और है इनके नाम की पार्टी जो है वो डिसिप्लिन कोड़ी पार्टी अब नहीं रही है आप देखे को कौन कौन लीडर ऐसा है अब कॉंगर्स का जो इस पार्टी में रहना चाहता है जड़ी लगी हुई है आज मद्यापर्देश में और इसलिए तो विपक्ष की तरफ से कॉंगर्स की तरफ से कहा जा रहा है ना कि आप पावर का इस्तमाल करें और आप कह रहे हैं कि डिसिप्लिन नहीं है पार्टी में खुशी नहीं है और इसलिए ये सारे के सारे एक के बाद एक छोड़ कर आपके पास आ रहे हर्श जी अब राज्य सबा सांसद है भारतिय जनता पार्टी के जो बता रहे थे सरकार अब हिमाचल प्रदेश में बीजेपी की बनने वाली है मैं डिबेट का पहला राउंड आपके सामने रख रही हूं राउंड का नाम है पक्ष विपक्ष गूंज जफर इसलाम सहाब पहला सवाल आपसे एक मिनिट में जवाब दीजिएगा सवाल ये है कि आप एक साल तो चल लेने दीजिए किसी की सरकार सरकार में आते हैं जनता चुनती है और आप उनको तोड़ कर अपनी इतना पावर की भूप क्यूं है जफर साहब चैकstart में जफर सचे बाता पावर की भूप के और ये हर्ष महाजान जी को कि जीनों ने वोट दिया भारतिय जंता माटि को लग्यां को प्रतियाहिक को हर्ष महाजान जी को क्यों दिया यह सब को यह लग रहा है कि जो जनता के को वाइदे किये थे वह वाइदे पूरे नहीं किया है जनता को जो वाइदे पूरे किया है उतना तो पूरे करने चाहिए थे लोगों को वाइदा करका है लेकिन उन्हें वाइदा नहीं पूरा किया है और जो मुकमंत्री ने इन लोगने वाइदे किये थे कोई पूरा नहीं किया इसलिए आज जंता में भी रोश है और जंता के रेप्रेजेंटिटिव में भी रोश है और इसलिए वो फुट के सरकार के अगेंस जाके और एक ऐसे प्रतियाशी को वोट किया जहां पर उसको पता है कि एक परधान मंतिवी इसका वीजन है, मीशन है और उनसे परभावित हुए हैं कि देश को आगे से बलार है परदान मंतिवी जाफर साब आप एक साल में आप थोड़ी डिसाइड करेंगे, वो तो पांच साल बाद डिसाइड होगा ना, कि जरता ने पसंद किया कि नहीं किया, अब एक मिनिट का मौका में दे रही हूँ, राज़ितिक विशलेशक कॉंग्रोस का पक्ष रखते हैं, दिल में उनके कॉंग्रोस बसती है, रगों में शायद कॉंग्रोस ही दोड़ती है, दुश्यन नागर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, दुश्यन नागर जी दिल पर हाथ रखकर बोलि जैसे प्रधान मंत्री जी ने बोला था ना, दिल पे हाथ रखके, एक अकेला सब पे भारी, हम इस तरीके की बाते नहीं करते हैं, हम मात्मा गांदी के विचारधारा को फॉलो करने वाले लोग हैं, लोगों से किये हुए वादों को पूरा करने वाले लोग हैं, तो हमारे यहां यह सब नहीं चलता जी नोटंकी, मैं भारतिय जन्ता पार्टी के हमारे साथी जो कह रहे थे, उनकी कुछ बातों का जवाब देना चाहता हूँ, और जो पूरु मैं आपने राजसभा के सदश महुदे को जोड़ा, जो कह रहे हैं, पूरे देश में कॉंग्रेस तू यह कर रही है, इन्होंने पहले जारखंड में सरकार को ऐस्तिर करना चाहा, सरकार गिरानी चाही, राश्टपती सासन लगाना चाहा, यह नाकामियाब हुए, अब वो ही काम यह लोग हिमाचल प्रदेश में कर रहे हैं, हिमाचल प्रदेश में मूँ की खाके बैठेंगे, शुखो जी के पास में विधान मंडल, दल के अंदर पूरा बहुमत है, अब आपको अपने मूँ पर रखना पड़ेगा, 60 सेकिंड ओवर हो गए हैं, मैं ओपन करूंगी डिबेट, थोड़े टाइम में, पर एक सेकिंड के लिए, मैं अब चुनाब विशलेशक, सिफलोज को डिरेक्टर लोकनीती CSDS के, इनफाट CSDS में प्रोफेसर भी हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं, संजय कुमार जी को, ये निश्पक्ष गूंज होगी, एक्सपर्ड की गूंज, मैं अब उनसे सवाल पूठ रहे हैं, आपने दोनों को सुन लिया है, जफर इसलाम को भी, द जफर इसलाम कहा रहे हैं, वो या जो दुश्यन नागर कहा रहे हैं, वो, नहीं देखे, अगर एक पार्टी से अचानफ पूरी भगदर मची भी है, और उस पार्टी के ज़्यादा तर लोग एक ही पार्टी में जा रहे हैं, तो कहीं ने कहीं कॉंग्रेस के समस्या तो है, समस्या यह है कि आप अपने विधायकों को, अपने लीडर को अपने साथ रखने में सक्षम नहीं हैं, और पार्टी की दिक्कत क्या है, पार्टी की दिक्कत दोहजार उननीस की हार नहीं है, पार्टी की दिक्कत मधिपरदेश रायस्तान चतिसगर की हार नहीं है, पार्ट चोड़ करके लगातार लोग बीजेपी में जा रहे हैं एकका दुखका दूसरी पार्टियों में जाते हैं तो मेजर प्रॉब्लम तो यह है कॉंग्रेस के साथ लेकिन यह भी जरूर बात कहना पड़ेगा कि बीजेपी जिसके पास धेर सारे संसादाने और उरके पास कुछ ओफर करने के लिए हैं लोगों आप पार्टी में आते हैं तो आपको राजसभा की सीट मिलती है तमाम चीजे मिलती है तो अट्रैक्शन भी है बीजेपी कुछ ना कुछ चारा डालती है और उससे कॉंग्रेस के लोग खीचे चले आते हैं मतलब इसाथ दे उस लेले और सा उनने उनली दिखा कर ये कह रही है कि सब तुम कर रहे हैं जी रुबिका जी इसमें दो तीन बाते हैं कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अगर अपने कार्डर के टालेंट का असम्मान करते हुए सिर्फ अपने कुछ नेताओं की सुनेगी तो उसका यही हश्र होगा जो आज कॉंग्रेस का हो रहा है और इस कड़ी में बहुत सारे एपिसोड में बस एक इपिसोड बर जुड़ा है ये कोई बहुत अचंभित करने वाली बहुत ही आकस्मिक बात हुई हो ऐसा नहीं है ऐसा होता आ रहा है और जब से भाजपा की सरकार दुबारा से चुन करके आई है सेंटर में तब से ये लगातार सिलसिला चल रहा है दूसरी बात ये है, कि ये बात भी बिल्कुल ठीक है कि अगर कॉंग्रिस पार्टी अपने विधायकों का अपने सांशदों का अपने ही कॉर्पुरेटर्स को समाल नहीं पा रही स्टेट लेवल पर तो वो किसी भी दूसरे पॉलिटिकल पार्टी पर यहां पर भाजपा है या फिर कोई भी एक्स वाई-जी पॉलिटिकल पार्टी पर उसका ठीकरा नहीं फोड़ सकती यह गलत है तीसरी चीज यह हम भाजपा को यह भले ही सीख दे सकते हैं कि आप अपने मैंडेट में संतुष्ट रहिए और नैतिकता का साथ लेते हुए दूसरे ताइम्स अब मैं आगे आपसे बात करूँगे लेकिन इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है कॉंग्रेस के परिवेक्षक शिमला पहुँच गाए है भूपेंदर हुड़ा धीके शिवकुमार शि सकता है बीजेपी बड़ी कॉंफिडेंट इस वक्त नजर आ रही है परिवेक्षक शिमला पहुचे हैं लेकिन अब बड़ा सवाल यह है कि यह परिवेक्षक वहां पहुचकर करेंगे क्या क्योंकि तीन अलग अलग खेमें यहां पर दिखाई दे रहे हैं मैं चाहती हूं ह आपसे भी तो यह सवाल पूछा जाएगा आपने संजे कुमार को भी सुना कि आप अगर जानते हैं कि सरकार और ज्यादा अपने आपको चला ही नहीं सकती है तो इंतिजार कर लीजिए विदायक संपर्क में आते हैं और आप इतने भोले हैं कि उनके संपर्क को एकदम सबस्ता से स्वीकार भी कर लेते हैं कि रुबिका जी देखिए मैंने पहले भी कहा हम किसी पार्टी को तोड़ना नहीं चाहते हैं यह पार्टी के खुद विदायक आपने सुना हर्श महाजान जो को खुद चल कर रहा है और उनको में रोश था वो चाहते थे कि हम के खिला उन्होंने अर्श महाजान जी भी ने कहा कि यह नहीं सब से उसकी वजा है कि एक पार्टी का जो नजरिया है वो यह है और उसका जो पूरा कैलकुलेशन यह है कि पहले परिवार परिवार फस्ट पार्टी सेकेंड और सेल्फ जो है वो नेशन जो है वो लास्ट और यहां कर रहे हैं अब जो जंता की सेवा करना चाहता है उसको एक प्लाटफॉर्म मिलना चाहिए न वह चुन कर आया है लेकिन वहां के बुकमंत्री नहीं सुन रहे हैं जब भी कोई कॉंग्रेस का नेतरत्व मजबूत नेतरतो नहीं है कॉंग्रेस के नेतरतो से एसंतुष्ठ हो के कॉंग्रेस के लीडर भाजबा जोइन कर रहे हैं अरे भाई आधर्णिय श्री मलिकार जुन खरगे जैसा अनुभवी नेत्र तो किसी पार्टी के पास नहीं है। पचास साल का उनका राजनेदिक जीवन है। लोकसभा में वो नेता रहे हैं। विधान सभा में नेता प्रतिपक्ष रहे हैं। कैबनेट मंत्री रहे हैं, वर्तमान में राजसवा के सदश्य हैं। एक ऐसी कॉम्टी से आते हैं कि जिनोंने लंबा संघर्ष किया है भारत में बराबरी पाने के लिए। एक फ्रीडम फाइटर की फैमिली से आते हैं। उन्होंने अपने परिवार को किस विशम परिस्तितियों से निकालके और वो इस मुकाम पे पहुचे हैं। कारेकरता का दर्द समझते हैं खडगे जी। उसके बाद भी भाजबा अक्सरे कहती है कॉंग्रिस की नेतरत्तु की वज़े से लोग पार्टी छोड़ रहे हैं। आप लोग अनेतिक कार्य करके ED, CVI, धन का बेजा इस्तेमाल करके कॉंग्रिस को तोड़ रहे हैं। और वो क्यूं आप ये काम कर रहे हैं। आज आपको हर्ष महाजन जी के वारी में आपने नहीं बताया कि हर्ष महाजन जी पूर में कॉंग्रिस के लीडर थे। आप कॉंग्रिस के नेताओं को आज मजबूर हो रास्तवा में भेजने के लिए। आज जफर इसलाम आपको अगर ओफर देंगे आप मान जाएंगे। जफर इसलाम तो अपना भाई ये कॉंग्रेस से ही गया है। आप तो कॉंग्रेस से ही गए हैं। आप तो अपने भाई हैं। आप आपको ओफर दे रहे आईए ना। मैं अगर किसी राजनितिक दल को जोइन करूंगा तो मैं अवश्य विचार करूंगा इनके ओफर पर अगर ये मुझे कोई ओफर देंगे तो क्यूं ना करूंगा। लेकिन मैं तो देश की सेवा मात्मा गांधी की तरह करना चाहता हूं। मैं तो राजनिति में नहीं आना चाहता। मैं तो देश की सेवा कर रहा हूं। ऐसमाज की सेवा करना हूं। मैं अगरें आना चाहएं या कॉंग्रेस वाले लाना नहीं चाहएं आपको। कॉंग्रेस भाजपा सपा बसपा मेरा इन राजनितिक दलों में कोई रुची नहीं है। आप मेरी चिंदा मत करिए अभी तो आप कह रहे थे कि आपकी रगों में कॉंग्रेस है, दिल में कॉंग्रेस है, फलाना कॉंग्रेस है, दिमकाना कॉंग्रेस है, आपने कॉंग्रेस कहके इतना माहौल बना दिया, कि मैं ही चकित हो गया, मैंने का आज ये डिबेट होगी, क्या होगी, आज आप कह रहे दो दो मुखोटे मतली ना मैं तो क्या रहा हूं कि आपकी रगों में कॉंग्रेस है नेकिल को मुख्य मंत्री बनाया मैं शुखु के साथ रहा है जबर इसलाम साथ क्या किया रोजगार दिये तो फिर तो हिमाचल में सरकार नहीं चाहिए थी ना विक्रमादित्य सिंग को नहीं छोड़ के जाना चाहिए था ना अरे वो धोका आप के रहे हैं दुशिन भाई या तो आप पर यकीन नहीं कर रही है देश की जंता या फिर आप जूट बोल रह है और इसलिए देश की जंता सच में ही यकीन नहीं करें किस पर यकीन कर रहे हैं आपका माया जाल कमजोर पढ़ रहा है अरे तो फिर हिमाचल में आपकी सरकार रहनी चाहिए ना विक्रमादित्य को रोकर इस्तीफा नहीं देना चाहिए ना वह भूए दिगेगी ना और any ले वे लेग बोह हम मत रहे नहें टोल ना टोल में तो ही तो इसकme आपका करuğा उसका कि तो किन्हें और महारा भार्तियमत्य उसको नहीं है उसको डुılarने में उनके अपने हैं जो टिकत के किया है और कहीं कहीं उसेIB वो हुए तो जिनको ऐसा लगता है कि उनके अग्वारा नहीं होता है कि परिवार की सेवा करें ज़ए जनता की सेवा करने के लिए वह लोग छोड़के जाना चाहते हैं इसमें हमारा क्या दोश्य में तो पनाएंगे जुमले पुराने हो गए मैं देगे एक बात कहना चाहता हूँ आज सुख्भु जी के साथ में कॉंग्रेस के कितने विधाय कड़ें चौतिस विधाय कड़े हैं शुख्भु जी के पास बहुमत है सुख्भु जी मुक्यमंत्री हैं अगर दो चार लोग हैं जो पार्टी की लाइन का विरोध कर रहे ह हैं पार्टी की लाइन से बाहर जा रहे हैं तो सभीधान से मतकारवाई होगी भार्टी जिंता पार्टी के पास अवसर कहां से आ गया जवाब ले लूगे लिए बड़ी कॉम्पाक्ट होती है और इसलिए मैं चाहती हूँ सबको अपनी बात रखने का पूरा मौका मिल जा आप तो बीजेपी युक्त कॉंग्रेस युक्त बीजेपी कर रहे हैं जी रुबिका जी मैं इतना आपको बता दू कि जो भारतिये जनलता पार्टी के कट्टर समर्थक हैं उनको इससे कोई दिक्कत इसलिए नहीं होनी चाहिए क्योंकि ये चुनावी रणनीती का एक नॉ इसलिए जनलता पार्टी को ये सलाह दे सकती कि आपके पास प्रचंड बहुमत है आप लोकल लेवल पर जीजनल लेवल पर जो चुनाव हो रहे हैं उसको ऐसे इंपाक्ट मत कीजे बट नैतिकता के अलावा लिगालिटी के टर्म्स में कॉंस्टिचूशनालिटी के टर्म् कि ये कहीं भी कहीं से भी ये तर्क संगत या आज या नहीं है वह भारतिये जनता पार्टी एक पॉटिकल पार्टी है वह कोई NGO नहीं है वह तॉटीट सोचवकர बिंदी के तहत रण होता हुआ कोई organization नहीं है हर political party का एक अलग mandate होता है उसका एक तरीका अलग होता है काम करने का और इस तरीके से सरकारे कई बार बनी है बिगडी है और ऐसी सरकारे बनने के बाद बहुत सारे ऐसे issues हैं जनता के जिन पर काम भी किया गया है अब आप एक बात बताई रुबिका जी यह जो भारती जनता party ने कुछ पोल प्रॉमिसेज मुझे लगता है पिछले चार दशकों से की हुई थी लोगों के सामने उन पोल प्रॉमिसेज को फुल्फिल करने के लिए राज्यसभा लोकसभा और रीजनल लेवल पर इनकी प्रचंड बहुमत वाली सरकारे होनी चाहिए वो अपने पहली सरकार 1960 में दल बदल करके बनी थी ठीक है गोविंद नाराएंड सिंग जी मुख्यमंत्री बने थे मिश्रा जी को हटा के वही अनैतिक तरीके से बने थे जिसको आप महिमा मंदित कर रहे हैं एंजियो नहीं धिमकाना नहीं धिमकाना नहीं तुश्यन जी दस सरकार ब आएगा संजय जी लेकिन ये जो इस वक्त हो रहा है जनता जब आपने अपने वेंग स्केल पर इसे देखेगी तो किस तरीके से देखेगी वह बादा याद करेगी कि कॉंग्रेस मुक्त भारत होगा या वह बादा याद रखेगी कि हमें विकास किसी भी कीमत पर आप तक पहुंचाना है? लेकिन तब तक हिमाचल की तस्वीर क्या होगी? कोई नहीं जानता?